जैसा कि आपको मालूम है, सन अठारह में विद्युत चुंबकीय तरंगों की उत्पत्ति एवं उसकी समसूचना पर विद्युत चुंबकत्व के मैक्सवेल के समीकरणों और हर्ट्ज के प्रयोगों ने प्रकाश के विद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत और प्रकाश के तरंग सिद्धांत की अभूतपूर्व रूप से व्याख्या की थी। 19वीं सदी के अंत में जब कम दाब पर गैसें में विद्युत चालन का प्रायोगिक अन्वेषण हुआ तो उसने बहुत सारी ऐतिहासिक खोजें की, जैसे कि अठारह में विलियम्स क्रुक्स के द्वारा कैथोड किरणों की खोज की गई। अठारह में रॉन्टजन के द्वारा एक्स किरणों की खोज की गई और अठारह में जे जे थॉम्सन के द्वारा इलेक्ट्रॉनों की खोज की और इन खोजों ने हमारे को परमाणु संरचना को समझने में बहुत ज़्यादा मदद की। तब तक लोगों ने यह जान लिया बीसवीं सदी के आते तक कि जब किसी धातु की सतह पर पराबैंगनी प्रकाश गिराया जाता है तो उसकी सतह से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है। साथ ही यह भी पता किया गया कि जब किसी धातु को उच्च ताप पर गर्म किया जाता है तो उसकी सतह से भी ये ऋणावेशित कण इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं। इस तरह 20वीं सदी में हर्ट्ज ने प्रकाश के विद्युत चुंबकीय प्रभाव की खोज की और इसकी व्याख्या उसने क्वांटम सिद्धांत के आधार पर की। इस सिद्धांत के अनुसार प्रकाश ऊर्जा के बंडल या पैकेट होते हैं, जो कि प्रकाश की चाल से सरल रेखा में गमन करते हैं। इस प्रकाश के ऊर्जा के पैकेट को हम फोटान कहते हैं। फोटान की ऊर्जा E बराबर एच न्यू या E बराबर एच सी बटे लैम्डा होती है, जहां एच हमारा प्लांक नियतांक है, जिसका मान छः दशमलव छः गुणित दस की घात ऋण चौंतीस जूल इंटू सेकंड इनवर्स हो, तथा सी प्रकाश की चाल, जिसका मान तीन गुणित दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होता है, न्यू आपतित प्रकाश की आवृत्ति है और लैम्डा आपतित प्रकाश की तरंग लंबाई है। इस सिद्धांत के द्वारा प्रकाश के कुछ कण के रूप में चलने के गुण की व्याख्या की गई। इसके पहले प्रकाश के महत्वपूर्ण गुण जैसे प्रकाश का व्यतिकरण और प्रकाश का विवर्तन था, इसको हमने तरंग सिद्धांत पर समझाया था और अभी हमने प्रकाश के विद्युत प्रभाव को उसके कण के प्रकृति पर समझाया, जिससे यह पता चला कि प्रकाश की प्रकृति द्वैत प्रकृति होती है। आइए अब हम इस अध्याय में इस विकिरण की द्वैत प्रकृति, कण की प्रकृति और तरंग प्रकृति दोनों होती है, जिसे हम द्वैत प्रकृति कहते हैं। आइए इस अध्याय में अब हम विकिरण और द्रव्य की द्वैत प्रकृति का अध्ययन करेंगे।